बची हुई रोटियों को पानी में डुबोकर आज बनाएँगे एक नए तरीके की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस नई रेसिपी की। रोटी की इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी रोटी की। रोटी आप ताज़ी भी ले सकते हैं या सुबह की रखी हुई रोटी है तो शाम को भी बना सकते हैं, यानी ताज़ी बासी कोई भी रोटी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर तीन रोटियाँ ली हैं। आप तीन रोटी, दो रोटी, जितनी रोटी का बनाना चाहें, जितनी रोटी आपके पास बची हो उतने का इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में रखा लगभग दो गिलास के जितना पानी। पानी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जब पानी गर्म हो जाएगा, ये जो रोटियाँ हैं उन्हें हम इस तरह से दो टुकड़ों में ऐसे तोड़ के डाल देंगे और इसे थोड़ा सा कलछी से दबा देंगे ताकि रोटी जो है वो अच्छे से फूल सके। तो देखिए इस तरह से अच्छे से दबा दीजिए और फिर हम इसे कवर कर देंगे और बस फिर गैस बंद कर देंगे तुरंत ही कवर करने के बाद और तीन से चार मिनट तक इसे हम ऐसे ही पानी में रहने देंगे, जिससे हमारी जो रोटी है वो अच्छे से फूल जाएगी। तो इसे बहुत ज़्यादा देर भी नहीं रखना है, सिर्फ तीन मिनट तक ही रखा है मैंने। और ये देखिए रोटियाँ काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। तो अब बहुत ही हल्के हाथों से हम इसे निकाल लेंगे एक ग्राइंडिंग जार में। तो बहुत ज़्यादा देर के लिए अगर आप पानी में रखेंगे तो रोटी जो है वो पानी में ही घुल जाएगी। तो देखिए सारी रोटियों को एक मिक्सी के जार में निकाल लेना है और इसका जो भी पानी अगर चला गया हो तो उसे हटा दीजिए। तो थोड़ा बहुत जो पानी है इस तरह से हम सारा पानी निकाल देंगे, क्योंकि पानी की हमें बिल्कुल भी नीड नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो लगभग आधा कप मैंने दूध डाला है, दूध ज़रूरत के हिसाब से डालिएगा और ढक्कन बंद करके हमें इसे पीस लेना है। अब हमें इस रेसिपी के लिए तैयार करनी है चाशनी। तो यहाँ पर मैंने ये चाशनी रेडी कर ली है। तो बस चाशनी तैयार करने के लिए आपको क्या करना है, मैंने एक कटोरी चीनी ली, उसमें आधा कटोरी पानी डाला, थोड़े से एक इलायची और थोड़े केसर के धागे डाल करके इसे पका लिया। चिपचिपी सी चाशनी बना लेनी है, कोई तार वार की चाशनी नहीं चाहिए इसमें। तो ये देखिए चाशनी हमारी रेडी है। तो चाशनी बनाने का वीडियो मैंने शूट नहीं किया था और बस इसी तरीके से बनाइएगा जैसे आप जलेबी के लिए चाशनी बनाते हैं, मालपुआ के लिए बनाते हैं। तो चाशनी हमारी रेडी है, इसे हम साइड में रख देंगे और जो हमने पीस के रेडी किया है उसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए रोटी को कुछ इस तरीके से फाइन पीसना है आपको। तो रोटी का ये जो पेस्ट है वो हमने एक बोल में निकाल लिया है और आपको बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा कि इसमें रोटी के कोई भी बड़े चंक्स हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर लगभग दो छोटे चम्मच मैंने मिल्क पाउडर डाला है और एक बड़ा चम्मच हम सूजी का डाल देंगे। सूजी की जगह आप मैदा भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैदा और एक बड़ा चम्मच सूजी दोनों का इस्तेमाल किया हुआ है। बस इसे अच्छे से मिला देना है और थोड़ी देर हम इसे सेट होने के लिए यानी कि फूलने के लिए रख देंगे। तो अभी जो पेस्ट है वो थोड़ा थिक है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा दूध और डालना है। तो पतला करने के लिए आपको दूध का ही इस्तेमाल करना है, पानी नहीं डालना है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी आपको कुछ इस तरह की रखनी है, बहुत पतला नहीं और ज़्यादा गाढ़ा नहीं। यहाँ पर मैंने एक पैन में तेल गरम होने के लिए रखा है, सॉरी ये घी है, आप इसे तेल या घी किसी में भी बना सकते हैं। और बस मीडियम गरम तेल में ही हमें इन्हें फ्राई करना है। तो इस तरह से हम गरम-गरम तेल इनके ऊपर डालते जाएंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि ये बहुत अच्छे से फूलेंगे और ऊपर से भी बढ़िया से सेट हो जाएंगे। तो जैसे जैसे मैं इसमें गरम तेल डाल रही हूँ, यानी कि घी डाल रही हूँ, तो ये बहुत अच्छे से फूल रहे हैं। ये देखिए, जब ये एक साइड से सिक जाएगा इसे हम टर्न कर देंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिकने देंगे। तो बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए अब इसका बढ़िया सा कलर आ गया है। साइड में जो थोड़ी जगह है उसमें हम एक और डाल देंगे। तो अगर आप बड़े पैन में बना रहे हैं तो एक बार में तीन चार आराम से डाल सकते हैं। और बस ध्यान रखना है कि इसके ऊपर थोड़ा सा गरम तेल ज़रूर डालना है। गरम तेल डालते ही अच्छे से फूलने लगते हैं। तो देखिए जो अच्छे से कुक हो चुके हैं, यानी कि फ्राई हो चुके हैं, उन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसी तरह से सभी बना के रेडी कर लेने हैं। अब ये जो हमने चाशनी बनाई थी, ये गरम-गरम ही हम चाशनी में डाल देंगे। तो चाशनी वो है वो ठंडी है और ये जो मालपुआ हमने बनाया है रोटी का वो गरम है, तो इसमें डाल देंगे। और बस हम इन्हें दो मिनट तक ऐसे ही चाशनी में रहने देंगे, जिससे कि मालपुआ जो है वो चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बस मैंने इन्हें दो मिनट तक चाशनी में रखा है और अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो एक एक करके सारे निकाल लीजिए। रोटी की बहुत सी रेसिपी आपने ट्राई करी होंगी, ये रोटी की एकदम नई रेसिपी है और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार रोटी के मालपुआ बनके तैयार हैं। ऊपर से हम इसे थोड़ा ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे, जिससे कि देखने में भी बहुत बढ़िया लगेंगे। तो रोटी को पानी में डुबोकर बनने वाली ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।